रजत सभी को एक साथ देखकर आशका चलेगी अपनी नई चाल। स्टार प्लस के मोस्ट पॉपुलर टीवी सीरियल गुम है में आप देखने वाले हैं कि जहां पर अब रजत और सभी पिछली नोक-झोंक को भुलाकर अब आगे एक साथ हुए नजर आ रहे हैं तो ये आशका से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहा है। और आज एक पूजा में भी रजत और सभी पति पत्नी के रूप में शामिल होने वाले हैं। हालांकि वो एक दिखावा कर रहे हैं और इसके लिए वो भगवान से भी माफ़ी मांगते हैं कि हमें माफ़ करना क्योंकि हम पति पत्नी नहीं हैं, लेकिन फिर भी इस पूजा में शामिल हो रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ सही एक इच्छा मांगती है और कहती है कि रजत और परी आंटी हमेशा मेरे साथ रहें। अब देखना होगा कि भगवान किसकी इच्छा को पहले स्वीकार करते हैं। इसी के साथ साथ आप देखने वाले हैं कि जब आशका को ये पता चलने वाला है कि रवि और रजत एक साथ रहते हैं और शादी करने वाले हैं तो आशका पूरी तरीके से भड़क जाएगी और उसके बाद आएगी अपने असली चेहरे दिखाने के लिए सभी के पास और कहेगी कि रजत भी बुरा इंसान है, उसने कभी भी मेरे और मेरे परिवार के बारे में नहीं सोचा और सभी को भड़काने की कोशिश करेगी और कहेगी कि अगर तुम भी इससे शादी करोगी तो तुम्हारा जीवन बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर सभी को तो पता है कि वो सिर्फ नाटक कर रही है, लेकिन आशका को लग रहा है कि ये सच्चाई है। और अब आशका कहेगी कि मैं रजत और रजत के परिवार का बहुत ही बड़ा राज तुम्हारे सामने खोलने वाली हूँ। तो सभी भी चाहेगी कि वो ऐसा क्या राज है रजत के परिवार का जिसके कारण आशका इतना शोर होकर उसके परिवार के बारे में भला बुरा बोल रही है। तो उसके बाद सभी पूछेगी तो आशका कहेगी कि रजत का एक बेटा भी है और रजत कभी भी अपने बेटे को याद नहीं करता, और तो और रजत के परिवार का कोई भी सदस्य उसके बेटे यानी कि उनके परिवार के पोते का नाम नहीं लेता है। अब रजत के बेटे से जुड़ा हुआ राज अब सीरियल में आगे आने वाला है।